खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन। नमस्कार, स्वागत है आपका India time 24 news में। मैं आपके साथ साक्षी सिंह। कैलाशपुरी चौक पर 29 सितंबर को होने वाले रामलीला महोत्सव के लिए आज सुबह 9 बजे भूमि पूजन का आयोजन किया गया, जहां सैकड़ों लोगों ने भव्य रामलीला के लिए भूमि पूजन में हिस्सा लिया। आइए देखते हैं हमारे सहयोगी प्रवीण की एक खास रिपोर्ट।
नमस्कार, आप देख रहे हैं India Time 24 news, आपके साथ मैं हूं प्रवीण। आज से कुछ ही दिन बाद आपको जगह-जगह पर पूरे हिंदुस्तान में भगवान श्री राम की लीला का मंच दिखाई देगा, जहां भगवान श्री राम की लीला का मंचन किया जाएगा पूरे 10 दिनों तक और उसके बाद dussehra मनाया जाएगा। अभी हम आपको लेकर चलेंगे kailashpuri chowk पर, जहां भूमि पूजन का आयोजन किया जा रहा है और पिछले कई वर्षों से यहां भगवान राम की लीला का मंचन किया जाता है। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं क्या कुछ नज़ारा है इस भूमि पूजन का। श्री धार्मिक रामलीला कमेटी पिछले 7 वर्षों से kailashpuri chowk पर रामलीला आयोजित करती आ रही है। आज सुबह 9 बजे पूर्व डिप्टी मेयर कुलदीप solanki, पूर्वांचल व प्रवासी सहयोग मंच के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुधीर कुमार श्रीवास्तव और अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार संगठन के प्रदेश अध्यक्ष संजीव solanki की मौजूदगी में यहां भूमि पूजन का आयोजन किया गया। इस मौके पर यहां पूर्वांचल व प्रवासी सहयोग मंच की पूरी टीम नजर आई, जिसमें कोषाध्यक्ष श्री रामजी, श्रवण पांडे, ppsm के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष महेश मिश्रा और अन्य सहयोगी मौजूद रहे। भाजपा कार्यकर्ता रमेश राणा और डब्बू सिंह ने भूमि पूजन में सारी तैयारियां की। मां सरस्वती इंस्टीट्यूट की कोरियोग्राफर और ppsm की दिल्ली प्रदेश महिला अध्यक्ष विजय लक्ष्मी ने तमाम लोगों के साथ मिलकर पूजा अर्चना की। आपको बता दें, kailashpuri में 7 वर्षों से हो रही रामलीला में अति अनुभवी कलाकार भगवान राम की लीला का मंचन करते हैं। dussehra के दिन यहां खासी भीड़ देखने को मिलती है। इस रामलीला के बारे में हमें पूर्व डिप्टी मेयर कुलदीप solanki ने विस्तृत जानकारी दी।
देखिए, रामलीला का महत्व तो बहुत बड़ा है हिंदुस्तान में, कि भगवान श्री राम का नाम लेके ही सुबह हम सब उठते हैं और उनकी ही जो त्याग और जो उनकी भावना, एक एक जो उनका आचरण रहा है, तो हमारी कोशिश ये रहती है कि आने वाली पीढ़ी को अगर 15 से 20% भी नई उम्र के लोग अगर उस आचरण को अपने जीवन में उतार लेते हैं, तो हमारी जो मेहनत, जो हमारे क्षेत्र के कार्यकर्ता, सामाजिक कार्यकर्ता जो इस मंचन को कराते हैं, तो उनका सफल हो जाता है मेहनत उनकी। एक भाई 15 से 20% लोग भगवान श्री राम के आचरण को अपने जीवन में उतार लेते हैं, और तो यही हम सोच के इसका टारगेट लेके चलते हैं।
अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार संगठन के प्रदेश अध्यक्ष संजीव solanki ने बताया कि पिछले 7 वर्षों से kailashpuri chowk पर रामलीला का भव्य आयोजन हो रहा है। लीला में पहुंचने वाले सभी मेहमानों का हमारे दफ्तर में आदर सम्मान किया जाता है।
श्री राम का नाम तो पूरे देश में लिया जाता है और हमारे kailashpuri में जो एक बना हुआ है ट्रेन, हम सब ने मिल के एक यहाँ संस्था बनाई हुई है। उस संस्था के माध्यम से सारे लोग जुड़ के और समाज को जोड़ने का काम करते हैं। भगवान श्री राम का मंचन होता है। आज के हमारा जो समाज है, हमारे जो बच्चे हैं, वो भगवान राम के चरित्र को समझें, भाइयों में कैसे प्यार रहता था, माँ बाप की कैसे इज्जत करनी है, कैसे अपने बड़ों का सम्मान करना है, वो सारी चीज़ें इसमें मंचन होती हैं। कैसे दुश्मनों का नाश किया, कैसे बुराई को बुराई पर अच्छाई की जीत हुई, वो सारा इस सब रामलीला में दिखाया जाता है। उसी का ये भव्य आयोजन होता है।
अब आइए रामलीला के कार्यकर्ता डब्बू सिंह और रमेश से जानते हैं कि वो भगवान राम के चरणों में कैसे अपनी सेवा देते हैं।
देखिए, ये रामलीला पिछले आठ नौ सालों से किया जा रहा है यहाँ पे, और ये हमारे बड़े भाई डिप्टी मेयर कुलदीप सोलंकी जी द्वारा और हमारे संजीव सोलंकी जी हैं, सुधीर श्रीवास्तव जी हैं और फिर हमारे निगम पार्षद इंदर कौर जी हैं, इन सबके सहयोग से ये रामलीला चलती है। पिछले आठ सालों से हम कर रहे हैं भगवान राम की लीला, और इसमें जितना भी काम है, जो भी होता है, सारा काम हम ही लोग देखते हैं। चाहे वो रावण का काम है, चाहे वो स्टेज का काम है, सारा ही काम भगवान के आशीर्वाद से हम लोग सारे कार्यकर्ता, सारे बच्चे, हमारे सारे लड़के सब देखते हैं।
तो ये जो
आज भूमि पूजन किया गया है रामलीला का और उसमें हमारे आदरणीय भाई पूर्व डिप्टी मेयर कुलदीप सोलंकी जी और निगम पार्षद इंदर कौर जी और भाई बड़े भाई अपने ये संजीव सोलंकी जी और सुधीर श्रीवास्तव जी, सभी के सहयोग से अपना ये काम हम रामलीला का कर रहे हैं।
इस coverage के दौरान हमारी मुलाकात रामलीला के एक कलाकार से हुई जो पिछले सात वर्षों से श्री धार्मिक रामलीला में ताड़का का किरदार निभा रहे हैं।
तीन दिन पहले ही उसकी तैयारी करते हैं और उसके प्रैक्टिस करते हैं, क्योंकि वो बहुत ही अहम रोल और बहुत ही मतलब सतर्क होकर करना पड़ता है। बहुत ही भयंकर रोल होता है वो।
मेकअप की अगर बात करें तो मेकअप किस तरह का होता है ताड़का में?
मेकअप सर बहुत ही मतलब खतरनाक और बढ़िया होता है, बहुत ही बढ़िया।
गौरतलब है कि भारत हिंदुओं का देश है और यहाँ रामलीला का काफ़ी महत्व है, रामायण का काफ़ी महत्व है। ऐसे में देश के कोने-कोने में रामलीलाएं आयोजित की जाती हैं। kailashpuri chowk पर सभी के सहयोग से पिछले सात वर्षों से हो रही भव्य रामलीला के बाद dussehra पर्व बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। तो आपने देखा कि kailashpuri chowk पर किस तरह से bhoomi pujan का आयोजन किया गया, तमाम लोग यहाँ पहुँचे और यहाँ जो कार्यकर्ता हैं, जो सहयोगी हैं रामलीला कमेटी के, उनका ये कहना है कि सभी के सहयोग से यहाँ पिछले सात सालों से रामलीला का आयोजन हो रहा है और जो अहम योगदान रहा है वो पूर्व डिप्टी मेयर कुलदीप सोलंकी का रहा है। साथ ही साथ पूर्वांचल व प्रवासी सहयोग मंच के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुधीर कुमार श्रीवास्तव और अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार संगठन के प्रदेश अध्यक्ष संजीव सोलंकी के योगदान से यहाँ पिछले सात सालों से भगवान राम की लीला का मंचन किया जा रहा है। और ये coverage हमारी यहीं पर ख़त्म नहीं हुई है। जैसे ही रामलीला शुरू होंगी हम आपको वहाँ लेकर चले, चलेंगे और किस तरह से कलाकार अपनी परफॉर्मेंसेस देते हैं, भगवान राम की लीला का मंचन करते हैं, ये सब आपको दिखाएंगे। बहरहाल कैमरा जर्नलिस्ट नीरज के साथ प्रवीण, India time 24 news.
तो ये थी हमारे सहयोगी प्रवीण की रिपोर्ट। बाकी की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India time 24 news.
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।